चेक बाउंस के आरोपों का सामना कर रही बॉलीवुड अभिनेत्री अमीषा पटेल को रांची सिविल कोर्ट से झटका लगा है। ज्यूडिशियल मजिस्ट्रेट डीएन शुक्ला की अदालत ने अमीषा पटेल पर पाँच सौ रुपये का हर्जाना लगाया है। दरअसल कोर्ट ने आज मामले की सुनवाई की तारीख तय की थी। इस दौरान अभिनेत्री पर केस दर्ज कराने वाले Jharkhand के फिल्म निर्माता अजय कुमार सिंह की तरफ से एक गवाह दीपू सिंह की पेशकश की गई। हालांकि अमीषा के अधिवक्ता ने कहा कि उनकी अभी उतनी तैयारी नहीं है कि वह गवाह से जिरह कर सकें या उसका क्रॉस एग्जामिनेशन कर सकें। अधिवक्ता ने इसके लिए कोर्ट से कुछ समय की मांग की। इस पर अदालत ने नाराजगी जताते हुए पाँच सौ रुपये हर्जाना लगाया है और सुनवाई के लिए अगली तारीख सात अगस्त को निर्धारित की है। गौरतलब है कि अमीषा पटेल पर दो दशमलव पाँच करोड़ रुपये के चेक बाउंस का मामला चल रहा है। मामले की सुनवाई न्यायिक दंडाधिकारी दिग्विजयनाथ शुक्ला की अदालत में चल रही है। अभिनेत्री ने सत्रह जून को कोर्ट में सरेंडर किया है तो उन्हें दस हजार रुपये के दो बेल बॉन्ड पर जमानत मिल गई थी। आपको बताते चलें कि पूरा मामला आरोप है कि अमीषा पटेल ने फिल्म देसी मैजिक बनाने के नाम पर अजय सिंह से ढाई करोड़ रुपये लिए थे। समझौते के अनुसार जब फिल्म जून दो हज़ार अठारह में रिलीज नहीं हुई तो अजय ने पैसे की मांग की। टाल मटोल के बाद अक्टूबर दो हज़ार अठारह में ढाई करोड़ एवं पचास लाख रुपए के दो चेक दिए जो बाउंस हो गए। इसके बाद अजय सिंह ने उन पर मुकदमा किया। अमीषा पटेल के खिलाफ अरगोड़ा निवासी अजय कुमार सिंह ने सत्रह नवंबर दो हज़ार अठारह को सीजेएम कोर्ट में शिकायत वाद दाखिल किया था।